हेलो दोस्तों, welcome to study universe, Madhya Pradesh के number one channel for daily current affair के इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे मध्यप्रदेश वीकली करंट अफेयर यानी मध्यप्रदेश साप्ताहिक करंट अफेयर के बारे में। इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे 11 से 20 जून के बीच जितने भी मध्यप्रदेश से रिलेटेड करंट अफेयर के क्वेश्चन है उनके बारे में। दोस्तों, ये वीडियो आपकी सभी प्रतियोगी परीक्षाओं यानी ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, जिसमें हमने 40 से ज़्यादा क्वेश्चन लिए हैं। वीडियो को हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में बनाया गया है। तो दोस्तों, बिना समय गवाए चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पर। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, खुद को कोविड नाइन्टीन मुक्त करने वाला देश कौन सा बना है? तो दोस्तों, इसका सही ऑप्शन है न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड खुद को कोविड नाइन्टीन से मुक्त करने वाला देश बन गया है। दोस्तों, बात आई है न्यूजीलैंड की, तो आपको मैप में इसके बारे में बता दें। मैप में आप देख पा रहे होंगे ये जगह है न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड की राजधानी है वेलिंगटन और यहाँ की सम्राट है एलिजाबेथ द्वितीय। यहाँ के जो गवर्नर है वह है पार्टी रेड्डी और यहाँ की प्रधानमंत्री हैं जैकिंडा आर्डन। तो इतना आपको न्यूजीलैंड के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक में पहले स्थान पर रहा है? तो दोस्तों, इसका सही ऑप्शन है गुजरात। गुजरात राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक में पहले स्थान पर रहा है। दोस्तों, अगर वहीं बात करें छोटे राज्यों की, तो गोवा सबसे पहले स्थान पर रहा है छोटे राज्यों में, बड़े राज्यों में रहा है गुजरात। और अगर बात करें यूटीज यूनियन टेरिटरीज के बारे में, तो चंडीगढ़ खाद्य सुरक्षा सूचकांक में पहले स्थान पर रहा है। बात आई है गुजरात की, तो आपको मैप में गुजरात के बारे में बता दें। दोस्तों, मैप में आप देख पा रहे होंगे ये है गुजरात। गुजरात की स्थापना 1 मई 1960 में की गई थी। राजधानी है गांधीनगर। यहाँ के गवर्नर हैं आचार्य देवव्रत और मुख्यमंत्री हैं विजय रूपानी। यहाँ पर 11 राज्य राज्यसभा की सीटें हैं और लोकसभा की 29 सीटें हैं। तो आपको इतना गुजरात के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा अवार्ड 2020 में नहीं दिया जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन है रमन मैग्सेसे अवार्ड। यह अवार्ड 2020 में नहीं दिया जाएगा। दोस्तों, बात आई है रमन मैग्सेसे की, तो आपको इसके बारे में बता दें, इसे एशिया का नोबेल के नाम से जाना जाता है। 60 साल में तीसरी बार यह अवार्ड नहीं दिया जाएगा और किन किन कारणों के कारण यह अवार्ड नहीं दिया गया, तो ये भी आपको जानना इंपॉर्टेंट है। तो 1970 में आर्थिक समस्या के कारण यह अवार्ड नहीं दिया गया था। फिलीपींस में भूकंप आया था 1990 में, तो दूसरी बार रमन मैग्सेसे अवार्ड तब नहीं दिया गया था। और अब 2020 में कोरोना की वजह से यह अवार्ड नहीं दिया जाएगा। तो ये तीन इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको याद रखने हैं और ये फिलीपींस का एक अवार्ड है जिसे एशिया का नोबेल कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनर वर्ल्ड एल्बम किसके द्वारा लॉन्च किया जाएगा? तो दलाई लामा, दलाई लामा के द्वारा इनर वर्ल्ड एल्बम लॉन्च किया जाएगा। दोस्तों, 11 ट्रैक एल्बम बनाने में कुल 5 साल लग गए हैं। आपको एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट बता दें, दलाई लामा के 85वें जन्मदिन पर जुलाई में इस एल्बम को रिलीज किया जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाइगर की आबादी में कितने प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है? तो टाइगर की आबादी में छह प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुसेना द्वारा बनाया गया इमरजेंसी सेवा का नाम क्या है? तो A R P I T, ये वायुसेना द्वारा बनाई गई इमरजेंसी सेवा का नाम है। इसका नाम दोस्तों फुल फॉर्म आपको बता दें, air force rescue pod for isolated transformation, ये ए आर पी आई टी का फुल फॉर्म है, ये आपको याद रखना है। यह इमरजेंसी सेवा भारतीय वायुसेना द्वारा लाई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है, आत्मनिर्भर भारत अभियान के अंतर्गत स्ट्रीट वेंडर पंजीयन और प्रवासी श्रमिक रोजगार प्रमाण पत्र वितरण किए गए हैं किस प्रदेश में? तो इसका सही ऑप्शन है हमारे मध्यप्रदेश में। मध्यप्रदेश में आत्मनिर्भर भारत अभियान के अंतर्गत स्ट्रीट वेंडर पंजीयन और प्रवासी श्रमिक रोजगार प्रमाण पत्र वितरण किए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने मुख्यमंत्री शहरी स्वास्थ्य सेवा उत्थान योजना शुरू की है? तो मध्यप्रदेश में शहरी स्वास्थ्य सेवा उत्थान योजना शुरू की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में डोपिंग के आरोपों से मुक्त खिलाड़ी कौन हुई हैं? तो संजीता चानू डोपिंग के आरोपों से मुक्त होने वाली खिलाड़ी हैं। दोस्तों इन पर दो ढाई साल के बाद बैन हटाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निसाबा गोदरेज को किस कंपनी का सीईओ बनाया गया है? तो इन्हें गोदरेज कंपनी का सीईओ बनाया गया है। दोस्तों इससे पहले गोदरेज के सीईओ थे विवेक गंभीर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गूगल मैप पर किस अभिनेता की आवाज सुनाई देगी? तो इसका सही ऑप्शन है अमिताभ बच्चन। अब गूगल मैप पर अमिताभ बच्चन की आवाज सुनाई देगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में भारत की कौन सी यूनिवर्सिटी ने एक सौ बहत्तरवां स्थान प्राप्त किया है? तो इसका सही ऑप्शन है आईआईटी मुंबई। आईआईटी मुंबई ने क्यूएस वर्ल्ड रैंकिंग में भारत की ओर से पहला स्थान और वर्ल्ड में एक सौ बहत्तरवां स्थान प्राप्त किया है। इसके अलावा आईआईटी दिल्ली ने एक सौ पचासीवीं रैंक प्राप्त की है। दोस्तों बात करें अगर पहले स्थान की तो Massachusetts institute of technology जो यूएसए की है, इसने पहला स्थान हासिल किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जल जीवन मिशन के अंतर्गत मध्यप्रदेश को एक साल के लिए कितने रुपए दिए गए हैं? तो 1280 करोड़ रुपए जल जीवन मिशन के अंतर्गत मध्यप्रदेश को दिए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस झील का रंग गुलाबी हुआ है? तो इसका सही ऑप्शन है लोनार झील। महाराष्ट्र की लोनार झील का रंग हाल ही में गुलाबी हुआ है। दोस्तों ये झील उल्कापिंड के गिरने से बनी थी। लगभग बावन हजार साल पहले एक उल्कापिंड गिरा था, जिसके कारण यह महाराष्ट्र में यह झील का निर्माण हुआ था। ये कुछ और झीलें हैं, इनके बारे में भी आपको बताते हैं। तो नौकुचिया ताल झील यह है उत्तराखंड में है। चिल्का झील, यहाँ पर दोस्तों चा होगा, चिल्का झील यह है खारे पानी की झील है और यह उड़ीसा में स्थित है। वहीं बात करें अगर वेम्बनाड झील की तो यह केरल में स्थित है। तो इन तीनों के बारे में भी आपको याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बी एस सिक्स वाहनों के ऊपर किस प्रकार की पट्टी लगाई जाएगी? तो हरे कलर की पट्टी बी एस सिक्स वाहनों के ऊपर लगाई जाएगी। दोस्तों अब जो वाहन आएंगे वह बी एस सिक्स के होंगे और उन पर एक हरी पट्टी होगी जिसके कारण इनकी पहचान होगी कि ये बी एस सिक्स वाहन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नासा की सेवा पदक को सम्मानित व्यक्ति कौन है? तो इसका सही ऑप्शन है रंजीत कुमार। रंजीत कुमार नासा के सेवा पदक से सम्मानित व्यक्ति हैं और ये भारत के रहने वाले हैं। दोस्तों बात आई है नासा की, तो आपको इसके बारे में जरूर बता दें। दोस्तों बात करेगा नासा की फुल फॉर्म की, तो इसकी फुल फॉर्म होती है national aeronautics and space administration. इसकी स्थापना उनतीस जुलाई उन्नीस सौ अंठावन में की गई थी। हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी में है। मोटो है for the benefits of all. बात करें अगर एग्जीक्यूटिव चेयरमैन की, तो दोस्तों जिम ब्रांडेस्टाइन यहाँ के एग्जीक्यूटिव चेयरमैन है। तो इतना आपको नासा के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया की पहली महिला जिन्होंने स्पेस वॉक के साथ समुद्र के सबसे गहरे स्थान पर भी पहुंची है। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है कैथी सुलिवन। कैथी सुलिवन दुनिया की पहली महिला हैं जिन्होंने स्पेस में वॉक किया था। इसके साथ ही ये समुद्र के सबसे गहरे स्थान मैरियाना ट्रेंच पर पहुंचने वाली महिला बन गई हैं। तो ये दोस्तों मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, आपको याद रखना है। दुनिया की ऐसी पहली महिला बन चुकी हैं कैथी सुलिवन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जागीश मुकाती का निधन हुआ है, ये कौन थे? तो ये एक अभिनेता थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा जारी उच्च शिक्षा संस्थानों की रिपोर्ट में पहला स्थान किसे दिया गया है? तो हमारी आईआईटी मद्रास को मानव संसाधन विकास मंत्रालय के द्वारा जारी उच्च शिक्षा संस्थानों की रिपोर्ट में पहला स्थान दिया गया है। दोस्तों अगर वहीं बात करें श्रेष्ठ कॉलेज की, तो मिरांडा हाउस दिल्ली को श्रेष्ठ कॉलेज का दर्जा दिया गया है। वहीं श्रेष्ठ यूनिवर्सिटी की बात की जाए तो Indian Institute of Sciences Bengaluru, इसे मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा उच्च शिक्षा संस्थानों की रिपोर्ट में श्रेष्ठ यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया गया है। वहीं ओवरऑल बात की जाए अगर तो आईआईटी मद्रास को उच्च शिक्षा संस्थानों की रिपोर्ट में पहला स्थान दिया गया है। दोस्तों ये तीन प्रकार की रिपोर्ट दी गई है मानव संसाधन विकास मंत्रालय के द्वारा। अब एक और कंफ्यूजन होगी दोस्तों, जो हाल ही में क्यूएस, जो पिछले क्वेश्चन में मैंने बताया, क्यूएस द्वारा जारी रैंकिंग में आईआईटी मुंबई को स्थान मिला है एक सौ बहत्तरवां, और यहां पर बात की जाए तो पहला स्थान मिला है आईआईटी मद्रास को, और यह रैंकिंग मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा जारी की गई है। तो आपको कंफ्यूजन नहीं पालना है, ये क्लियर करके रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गगनयान अब किस वर्ष में अंतरिक्ष में उड़ान भरेगा? तो इसका सही ऑप्शन है 2021 में गगनयान अब अंतरिक्ष में उड़ान भरेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाल श्रम निषेध दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक 12 जून को बाल श्रम निषेध दिवस मनाया जाता है, यानी world labour prohibition day celebrate किया जाता है 12 जून को। आपको बता दें इसे आईएलओ यानी इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा शुरू किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा जैव विविधता पार्क किस राज्य में खोला जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन है उत्तराखंड। उत्तराखंड में भारत का सबसे बड़ा जैव विविधता पार्क खोला जाएगा और इस जगह का नाम है हल्द्वानी। अब बात आई है दोस्तों उत्तराखंड की, तो आपको मैप में उत्तराखंड की लोकेशन बता दें, साथ ही इसके और भी इंपोर्टेंट फैक्ट के बारे में बात करते हैं। तो मैप में आप देख पा रहे होंगे ये है उत्तराखंड। उत्तराखंड की दोस्तों हाल ही में नई राजधानी बनी है गैरसैंण और एक और इसकी राजधानी है देहरादून। ये तो आपको इंपॉर्टेंट फैक्ट याद ही रखना है। बात करते हैं इसकी स्थापना की, तो 9 नवंबर 2000 को उत्तराखंड की स्थापना हुई थी। राजधानी देहरादून और गैरसैंण है। यहाँ की गवर्नर है बेबी रानी मौर्य, मुख्यमंत्री है त्रिवेंद्र सिंह रावत। राज्यसभा की कुल 3 सीटें हैं और लोकसभा की कुल दो पांच सीटें हैं उत्तराखंड में। तो ये आपको इतना इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखना है उत्तराखंड के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने करीब 1000 गांव और शहरों के नाम में बदलाव किए हैं? तो इसका सही ऑप्शन है तमिलनाडु। तमिलनाडु राज्य ने 1000 गांवों और शहरों के नाम में हाल ही में बदलाव किए हैं। दोस्तों इनमें से कुछ नाम आपको बता दें तो कोयम्बटूर जो था उसका नाम बदलकर कोयम्पुथूर किया गया है। डिंडीगुल का नाम बदलकर थिंडीकल किया गया है। एक और दोस्तों तूतीकोरिन का नाम बदलकर हाल ही में थुत्तीकुड़ी रखा गया है। दोस्तों ये कुछ टफ नाम रखे गए हैं, ये तमिल भाषा में नाम रखे गए हैं क्योंकि दोस्तों ये प्रॉब्लम इसलिए थी क्योंकि जो अंग्रेज थे वह यहाँ के नाम लेने में कंफ्यूजन होती थी उनको और वो ये एक्यूरेट नाम नहीं ले पाते, जिस कारण उनने तमिलनाडु के कुछ नामों में चेंज किए थे। लेकिन अब तमिलनाडु की सरकार ने फिर से इन्हें तमिल में कन्वर्ट कर दिया है। तो ये 1000 गांवों और शहरों के नाम तमिलनाडु ने कन्वर्ट किए हैं, आपको याद रखना है, मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है। बात आई है तमिलनाडु की तो आपको इसके बारे में बता दें दोस्तों, मैप में आप देख पा रहे होंगे ये है तमिलनाडु। तमिलनाडु की स्थापना 1 नवंबर 1956 में की गई थी। तमिलनाडु की राजधानी है चेन्नई। गवर्नर हैं बनवारी लाल पुरोहित और ओ पलानीस्वामी यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। राज्यसभा की कुल 18 सीटें और लोकसभा की 39 सीटें हैं तमिलनाडु में। तो इतना तमिलनाडु के बारे में आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में महिलाओं की स्थिति को लेकर किसने gender equality attitudes study report जारी की है? तो यूएन के द्वारा महिलाओं की स्थिति को लेकर gender equality attitudes study report जारी की गई है। दोस्तों इसमें राजनीति, स्वास्थ्य, शिक्षा, रोजगार, न्याय जैसे क्षेत्रों में महिलाओं की स्थिति को लेकर अध्ययन किया गया है। अब बात आई है यूएन की, तो आपको इसके बारे में जरूर बता दें।
दोस्तों यूएन का फुल फॉर्म होता है यूनाइटेड नेशन, ये संयुक्त राष्ट्र के नाम से जाना जाता है। इसकी जो एस्टेब्लिशमेंट है वह 26 जून 1945 में की गई थी। मुख्यालय न्यूयॉर्क में है, यानी हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है। इसके मेंबरशिप यानी सदस्य देश हैं एक सौ तिरानवे। वहीं बात करें अगर महासचिव सेक्रेटरी जनरल की तो एंटोनियो गुटेरेस यहाँ के सेक्रेटरी जनरल हैं। दोस्तों ये दुनिया की सबसे बड़ी संस्था है जिसे हम संयुक्त राष्ट्र के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेचर रिसर्च पत्रिका द्वारा जारी रिपोर्ट नेचर इंडेक्स में उच्च देश कौन सा रहा है? तो यूएसए इस रिपोर्ट में पहले स्थान पर रहा है। दोस्तों अगर वही बात की जाए सेकंड और थर्ड स्थान की तो यूएस पहले स्थान पर, चाइना सेकंड पर और जर्मनी तीसरे स्थान पर रहा है। भारत बारहवें स्थान पर रहा है इस रैंक में। दोस्तों अगर बात की जाए भारत के टॉप थ्री जो इंस्टीट्यूट है उनके बारे में तो आई सी एस आई आर ये इंस्टीट्यूट रही है पहले स्थान पर, दूसरी इंस्टीट्यूट है इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस ये दूसरे स्थान पर, और Tata institute of fundamental research ये तीसरे स्थान पर रही है। ये तीनों इंस्टीट्यूट भारत में पहले, दूसरे और तीसरे स्थान पर रही हैं। बात आई है संयुक्त राष्ट्र की तो आपको यूएसए के बारे में बता दें। दोस्तों मैप में आप देख पा रहे होंगे ये है यूएसए। यूएसए की राजधानी है वॉशिंगटन डीसी, यहाँ के राष्ट्रपति हैं डोनाल्ड ट्रंप और मुद्रा है अमेरिकन डॉलर। तो इतना आपको यूएसए के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जगन्नाथ चेदुडु योजना की शुरुआत किस राज्य में हुई है? तो इस योजना की शुरुआत आंध्र प्रदेश में की गई है। चलिए दोस्तों बताते हैं आपको आंध्र प्रदेश में। तो मैप में आप देख पा रहे होंगे ये है आंध्र प्रदेश। दोस्तों यहाँ पर पिक में ये तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के बीच का बॉर्डर है। ये इतना एरिया जो आप देख पा रहे होंगे ये है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश की राजधानी है हैदराबाद और जो प्रस्तावित राजधानी है वह है अमरावती। जैसा कि आपको पता है 2014 में तेलंगाना और आंध्र प्रदेश ये दोनों राज्य अलग हुए थे, लेकिन इनकी राजधानी अभी भी हैदराबाद ही है। लेकिन आंध्र प्रदेश की जो प्रस्तावित राजधानी है वह अमरावती है। राज्यपाल हैं आंध्र प्रदेश की ई एस एल नरसिम्हन और मुख्यमंत्री हैं चंद्रबाबू नायडू। आंध्र प्रदेश की स्थापना 1 नवंबर उन्नीस सौ तिरपन में की गई थी। राज्यसभा की कुल 11 सीटें हैं, लोकसभा की 25 सीटें हैं आंध्र प्रदेश में। तो आपको इतना आंध्र प्रदेश के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय अल्बिनिज्म जागरूकता दिवस कब मनाया जाता है? International albinism awareness day celebrated तो 13 जून को, 13 जून को अंतर्राष्ट्रीय अल्बिनिज्म जागरूकता दिवस मनाया जाता है। दोस्तों इस बार की थीम रखी गई है वह है मेड टू सिन थीम रखी गई है इस दिवस की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिजिटल ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज होने वाली भारत की पहली फिल्म कौन सी है? तो गुलाबो सिताबो ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज होने वाली भारत की पहली फिल्म बन चुकी है। दोस्तों ये ओटीटी प्लेटफॉर्म का फुल फॉर्म आपको बता दें तो ओवर द टॉप प्लेटफॉर्म, जैसे कि आप दोस्तों देख पा रहे होंगे अमेजॉन, हॉटस्टार और नेटफ्लिक्स, ये इन सभी प्लेटफॉर्म पर रिलीज होने वाली भारत की पहली फिल्म बन चुकी है गुलाबो सिताबो।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लोबल पीस इंडेक्स में पहले स्थान पर कौन सा देश है? तो आइसलैंड ग्लोबल पीस इंडेक्स में पहले स्थान पर है, सेकंड स्थान पर है न्यूजीलैंड और थर्ड स्थान पर है पुर्तगाल। दोस्तों अगर वहीं बात की जाए भारत की तो भारत इस रैंक में एक सौ उनतालीसवें स्थान पर है। अब सबसे बात करते हैं सबसे खराब इंडेक्स में जो सबसे खराब स्थान पर देश है वह है अफगानिस्तान, फिर सीरिया और इराक। ये तीनों देश सबसे खराब, मतलब ग्लोबल पीस इंडेक्स में सबसे खराब देश माने गए हैं। दोस्तों आपको बता दें ग्लोबल पीस इंडेक्स रिपोर्ट कौन जारी करता है? तो Institute of Economics and Peace report यह रिपोर्ट जारी करता है। इसमें तेईस प्रकार के पैमाने रखे गए थे और कुल एक सौ तिरसठ देश इसने इसमें भाग लिया था। इसमें भारत की स्थिति एक सौ उनतालीसवें स्थान पर रही है, आइसलैंड पहले स्थान पर रहा है। तो ये कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने कोरोना वायरस के नए लक्षण के रूप में किसे शामिल किया है? Who has been introduced by the Ministry of Health and Family Welfare as a new symptom of the coronavirus? तो दोस्तों गंधहीन और स्वादहीनता ये दोनों वायरस कोरोना वायरस के नए लक्षण के रूप में शामिल किए गए हैं। यानी दोस्तों अगर किसी को भी कोरोना होता है तो उसे गंध नहीं आएगी और उसे किसी भी चीज का स्वाद नहीं आएगा। ये हाल ही में परिवार और स्वास्थ्य कल्याण मंत्रालय के द्वारा लक्षण जारी किए गए हैं। इसके अलावा जो और लक्षण होते थे वो तो थे ही, लेकिन इसमें गंधहीन और स्वादहीनता भी ऐड की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत पर विदेशी मुद्रा भंडारण कितना हुआ है? तो दोस्तों भारत का विदेशी मुद्रा भंडारण बढ़कर 501 मिलियन डॉलर हो गया है। दोस्तों ये बहुत अचीवमेंट है, भारत का जो विदेशी मुद्रा भंडार है वह 501 मिलियन डॉलर हो चुका है। दोस्तों इससे पहले भारत का जो मुद्रा भंडार था वह चार सौ तिरानवे दशमलव आठ तीन बिलियन डॉलर था, जो बढ़कर इतना हुआ है, आठ दशमलव दो प्रतिशत की वृद्धि हुई है इसमें। तो आपको इस मुद्रा भंडारण के बारे में याद रखना है, इंपोर्टेंट है, आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस अभिनेता ने आत्महत्या की है? तो दोस्तों हाल ही में सुशांत सिंह राजपूत ने आत्महत्या की है। ये दोस्तों बॉलीवुड से बहुत दुखद खबर है। ये बहुत अच्छे एक्टर थे, इन्होंने छिछोरे, इसके अलावा बहुत सी मूवियों में काम किया है, जैसे एम एस धोनी की जो प्रख्यात मूवी है उसमें भी बायोपिक है जो एम एस धोनी की, उसमें भी इन्होंने काम किया है। काई पोचे जैसी मूवी दी है, पी के में, स्वदेशी रोमांस, सोन चिड़िया, इन सभी फिल्मों में बहुत अच्छा अभिनय किया था, लेकिन इन्होंने आत्महत्या कर ली है। ये बहुत बड़ी दुखद खबर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेचर फोटोग्राफी दिवस कब मनाया जाता है? तो यह दिवस 15 जून को मनाया जाता है। Nature photography day celebrated 15 June.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस जानवर की जाति का नाम ग्रेटा थनबर्ग के नाम पर रखा गया है? तो दोस्तों मकड़ी की एक प्रजाति का नाम ग्रेटा थनबर्ग के नाम पर रखा गया है। अब आपको बता दें ग्रेटा थनबर्ग कौन है, तो दोस्तों ये स्वीडन की रहने वाली हैं और ये जलवायु कार्यकर्ता हैं। दोस्तों फिर से आपको बता दें ग्रेटा थनबर्ग स्वीडन की जलवायु कार्यकर्ता हैं और इन्हीं के नाम पर हाल ही में एक मकड़ी की प्रजाति का नाम रखा गया है और इसका नाम देखो थनबर्ग जीन नॉब ये रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलिया के ऑर्डर ऑफ मेडल से सम्मानित व्यक्ति कौन है? तो शोभा शेखर ऑस्ट्रेलिया के ऑर्डर ऑफ मेडल से सम्मानित व्यक्ति है। दोस्तों ये अवार्ड है यह संगीत में दिया जाता है। बात आई है ऑस्ट्रेलिया की, तो आपको मैप में इसके बारे में बता दें। दोस्तों मैप में आप देख पा रहे होंगे ये है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है कैनबरा। ऑस्ट्रेलिया की जो सम्राट हैं वह एलिजाबेथ द्वितीय हैं, जो यूके के भी सम्राट हैं। यहाँ के गवर्नर है डेविड हर्ले, प्रधानमंत्री हैं स्कॉट मॉरिसन और ऑस्ट्रेलिया की मुद्रा है ऑस्ट्रेलियन डॉलर। तो आपको इतना ऑस्ट्रेलिया के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलवायु परिवर्तन को लेकर किस संस्थान ने देश की पहली रिपोर्ट जारी की है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है आईआईटीएम पुणे। आईआईटीएम पुणे के द्वारा जलवायु परिवर्तन को लेकर देश की पहली विस्तृत रिपोर्ट हाल ही में जारी की गई है। सबसे पहले तो आपको आईआईटीएम के बारे में बता दें, इसके फुल फॉर्म के बारे में बता दें तो the institute Indian Institute of Tropical Meteorology Pune इसका फुल फॉर्म होता है। इसकी स्थापना 17 नवंबर उन्नीस सौ बासठ में की गई थी। डायरेक्टर हैं रवि और इस यह किस स्थान पर है? तो पुणे महाराष्ट्र में स्थित है। अब बात करते हैं इसने कौन सी रिपोर्ट जारी की है, तो इसके बारे में दोस्तों इसने रिपोर्ट जारी की है और बताया है कि 80 साल बाद देश का तापमान 4 डिग्री बढ़ जाएगा। इसके अलावा जो लू चलने की घटनाएं हैं वह भी बढ़ जाएंगी और समुद्र जल स्तर भी एक फीट बढ़ जाएगा। ये भविष्यवाणी आईआईटीएम पुणे के द्वारा की गई है। देश की यह ऐसी पहली रिपोर्ट है, तो आपको ये रिपोर्ट याद रखना है, आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिप्री अनुसार भारत की कुल कितने एटम बम हैं? तो दोस्तों भारत में कुल 150 एटम बम हैं सिप्री के अनुसार। अब ये सिप्री क्या होता है आपको इसके बारे में बता दें तो इसका फुल फॉर्म होता है Stockholm International Peace Report Institute, इसका फुल फॉर्म होता है। वहीं अगर बात की जाए, इसने ये तो बता दिया भारत में 150 एटम बम है। अगर बात की जाए चाइना की, तो चाइना के पास 320 एटम बम है और पाकिस्तान के बाद हमसे ज्यादा 160 एटम बम है पाकिस्तान के बाद। दोस्तों आपको बता दें सबसे ज्यादा दुनिया में जो एटम बम है वह किस देश के पास है, तो इसका नाम है यूएसए। यूएसए के पास, पास कुल अंठावन सौ एटम बम है। दोस्तों यह रिपोर्ट सिप्री यानी स्टॉकहोम इंटरनेशनल पीस रिपोर्ट के द्वारा जारी की गई है।
तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने बात की है 11 से 20 जून मध्य प्रदेश के करंट अफेयर के बारे में। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो इसको लाइक कीजिए, अपने दोस्तों और परिवारजन के साथ शेयर कीजिए और चैनल STUDYUNIVERSE को सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा आपको बता दें, अगर आप टेलीग्राम से हमसे जुड़ना चाहते हैं, इसकी वीडियो की पीडीएफ चाहिए है तो टेलीग्राम से जुड़ जाइए, उसकी डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए गए हैं। इसके अलावा वहाँ पर दोस्तों और भी चैनल के लिंक दिए गए हैं, जैसे जो हमारा इंस्टाग्राम पर चैनल का लिंक है वो, वो भी दिया गया है, फेसबुक पेज का लिंक भी दिया गया है। एक और आपको इम्पोर्टेंट फैक्ट बता दें कि टेलीग्राम पर मैं रोज दो से तीन क्वेश्चन क्विज वाले डालता हूं, तो उस पर भी जुड़ जाएं, वहां पर आपको बहुत मजा आएगा क्विज देने में। रोज तीन या चार क्वेश्चन डालता ही हूँ। इसके अलावा दोस्तों अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए है तो टेलीग्राम से ही आप डाउनलोड करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, हैव अ नाइस डे।